नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। भाद्रपद माह चतुर्माह के चार पवित्र महीनों में से दूसरा महीना है, जिसे आम भाषा में हम भाद्र या भदवा भी कहते हैं। इस माह में जन्माष्टमी व गणेश उत्सव जैसे मुख्य त्यौहार आते हैं। भाद्रपद माह में स्नान, दान तथा व्रत करने से जन्म जन्मांतर के पाप नाश हो जाते हैं। भादों में अनेक लोक व्यवहार के कारण निषेध होने के कारण ये माह शून्य मास भी कहलाता है। मान्यता है कि ये महीना गलतियों को याद करके प्रायश्चित करने के लिए सर्वोत्तम है। साल 2021 में भाद्रपद माह का प्रारंभ हो रहा है 23 अगस्त से और समाप्ति होगी 20 सितंबर को। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि भाद्रपद माह में क्या करें, क्या ना करें, इस माह में किन वस्तुओं का सेवन माना गया है वर्जित और किस देवता की पूजा से मिलता है विशेष आशीर्वाद। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। भाद्रपद माह में देवताओं की भक्ति और उपासना से अवश्य फल की प्राप्ति होती है। जो भक्त सच्चे मन से इस माह साधना, उपवास तथा व्रत करते हैं, उनके जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। ऐसी मान्यता है कि भाद्रपद माह में जो भक्त सच्चे मन से श्री कृष्ण की पूजा करते हैं, उन्हें संतान की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही भगवान विष्णु की भक्ति से जीवन में सुख समृद्धि आती है। भाद्रपद माह में कुछ नियमों का अवश्य पालन करना चाहिए। मान्यताओं के अनुसार इस महीने में लोगों को ब्रह्मचर्य का पालन अवश्य करना चाहिए। इसके साथ ही मांस, मदिरा, शहद, पत्तेदार खाद्य पदार्थ, गुड़, दही आदि का सेवन करने से बचना चाहिए। भादों के महीने में जन्माष्टमी, गणेशोत्सव, कजली तीज, हरतालिका तीज आदि जैसे प्रमुख त्यौहार और पर्व मनाए जाते हैं। भाद्रपद में नए घर का निर्माण, विवाह, सगाई आदि मांगलिक कार्य शुभ नहीं माने जाते, इसलिए भाद्रपद माह में भक्ति, स्नान, दान के लिए उत्तम माना गया है। वहीं भाद्रपद माह में गुड़ ना खाएं, स्वर बिगड़ जाता है। तिल के तेल का सेवन ना करें, इससे उम्र घटती है। दही नहीं खाएं, इससे स्वास्थ्य बिगड़ता है। दूसरे का दिया हुआ भात ना खाएं, जीवन में लक्ष्मी घटती है। इसके अलावा नारियल के तेल नहीं खाएं, इससे संतति सुख में कमी आती है। भाद्रपद माह में मक्खन अवश्य खाएं, इससे उम्र बढ़ती है। गाय का घी खाएं, पुष्टि मिलती है। गाय के दूध से वंश वृद्धि होती है। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।